आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। पहले मुख्य समाचार। देश में सबसे सस्ता इलाज दिलाने में मध्यप्रदेश अव्वल नंबर पर रहा। राष्ट्रपति पद के लिए एनडीए के उम्मीदवार रामनाथ कोविंद कल भोपाल आ रहे हैं। सीबीआई ने आज व्यापम से जुड़े एक मामले में तेरह लोगों के खिलाफ आरोप पत्र दायर किया है और प्रदेश में मानसून थोड़ा कमजोर पड़ गया है। अब समाचार विस्तार से। मध्यप्रदेश देश का ऐसा पहला राज्य बन गया है जहां जेब पर अधिक बोझ डाले बिना मरीजों को अच्छा इलाज मिल रहा है। प्रदेश को ये अवार्ड इंदौर में स्वास्थ्य नवाचारों पर चल रहे राष्ट्रीय सम्मेलन में दिया गया। राज्य के शासकीय चिकित्सालयों में निःशुल्क जांच, उपचार, परिवहन और भर्ती मरीजों को निःशुल्क आहार सुविधा मिल रही है। इंदौर में चल रहे तीन दिवसीय राष्ट्रीय स्वास्थ्य सम्मेलन के दूसरे दिन विभिन्न राज्यों ने अपने अपने नवाचार साझा किए। प्रतिनिधियों ने मातृ शिशु स्वास्थ्य, संचारी असंचारी रोग नियंत्रण, अस्पताल प्रबंधन, शहरी स्वास्थ्य मिशन, स्वास्थ्य तकनीकी, सामुदायिक स्वास्थ्य प्रक्रियाओं, अधोसंरचना विकास तथा स्वास्थ्य सेवा गुणवत्ता पर आधारित नवाचारों पर प्रस्तुतिकरण दिया। उच्चतम न्यायालय ने आईआईटी जेईई एडवांस 2017 की सीटों के लिए काउंसलिंग या दाखिले पर अगले आदेश तक रोक लगा दी है। शीर्ष न्यायालय ने कहा है कि आईआईटी जेईई एडवांस की काउंसलिंग को लेकर कोई भी उच्च न्यायालय सुनवाई नहीं करेगा। न्यायमूर्ति दीपक मिश्रा और न्यायमूर्ति ए एम खानविलकर की पीठ ने ऐश्वर्या अग्रवाल की याचिका पर यह आदेश जारी किए। याचिकाकर्ता ने प्रश्न पत्रों के एक सेट में कमी के आधार पर यह चुनौती दी थी। मामले की अगली सुनवाई 10 जुलाई को होगी। राष्ट्रपति पद के लिए सत्तारूढ़ एनडीए के उम्मीदवार रामनाथ कोविंद प्रदेश के विधायकों से समर्थन लेने कल भोपाल पहुंचेंगे। प्रदेश भाजपा द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार श्री कोविंद कल सुबह ग्यारह बजे विशेष विमान से स्टेट हैंगर पहुंचेंगे, जहां वरिष्ठ सांसद और विधायक उनकी अगवानी करेंगे। श्री कोविंद मुख्यमंत्री निवास पहुंचकर भारतीय जनता पार्टी विधायक दल की बैठक को संबोधित करेंगे और जनप्रतिनिधियों से मुलाकात करेंगे। इस बैठक में केंद्रीय विदेश मंत्री सुषमा स्वराज, नरेंद्र सिंह तोमर, थावरचंद गहलोत, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान सहित कई वरिष्ठ भाजपा नेता उपस्थित रहेंगे। वहीं विपक्ष की राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार मीरा कुमार के तेरह जुलाई को भोपाल आने का कार्यक्रम है।
आम आदमी पार्टी ने आरोप लगाया है कि सरदार सरोवर परियोजना में करीब एक लाख लोगों को बिना किसी तैयारी के विस्थापित किया जा रहा है। पार्टी के प्रदेश संयोजक आलोक अग्रवाल ने आज बड़वानी जिले में नर्मदा विस्थापितों को संबोधित करते हुए ये बात कही। उन्होंने कहा कि पुनर्वास स्थलों पर कोई सुविधा नहीं होते हुए भी लोगों को अपना घर छोड़कर पुनर्वास स्थल पर जाने के लिए मजबूर करना सर्वोच्च न्यायालय के वर्ष 2000-2005 के आदेशों का खुला उल्लंघन है। श्री अग्रवाल ने कहा कि उनकी पार्टी विस्थापितों के साथ है और पूरे प्रदेश में इस विस्थापन के खिलाफ मुहिम चलाई जाएगी। उन्होंने चिखल्दा में विस्थापित परिवारों से मुलाकात की और उनके क्रमिक अनशन की शुरूआत करवाई। केंद्रीय वित्त मंत्रालय ने सभी विभागों से कहा है कि सातवें वेतन आयोग के अनुसार संशोधित दर से भत्तों का भुगतान इसी महीने से किया जाए। इससे चौंतीस लाख केंद्रीय कर्मचारियों और चौदह लाख रक्षा कर्मचारियों को लाभ होगा। वेतन आयोग की सिफारिश पर केंद्र सरकार के फैसले के अनुसार भत्तों से संबंधित अधिसूचना कल भारत के राजपत्र में प्रकाशित कर दी गई है। केंद्र सरकार ने अगले शैक्षणिक सत्र से छात्रों के परीक्षा में विफल रहने पर कक्षा में न रोके जाने संबंधी नीति को समाप्त करने का फैसला किया है। केंद्रीय मानव संसाधन विकास राज्य मंत्री ने कहा है कि कई राज्यों के प्रतिवेदन के बाद ये फैसला किया गया है। राज्यों का कहना है कि इस नीति से शिक्षा के स्तर में गिरावट आई है। प्रदेश में समर्थन मूल्य पर मूंग और उड़द की खरीदी की तारीख अब इकतीस जुलाई तक कर दी गई है। पहले ये तीस जून तक थी। ग्वालियर में भी कलेक्टर ने कृषि कल्याण और कृषि विभाग से संबंधित अधिकारियों को किसानों तक जानकारी पहुंचाने के निर्देश दिए हैं। प्रादेशिक समाचार आकाशवाणी भोपाल से प्रसारित किए जा रहे हैं। ताज़ा समाचार जानने के लिए आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर लॉग इन करें। इसके अलावा प्रादेशिक समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIRNEWSBHOPAL पेज पर सुने जा सकते हैं। केंद्रीय जाँच ब्यूरो सीबीआई ने व्यापम से जुड़े एक मामले में ग्वालियर के विशेष सीबीआई अदालत में तेरह आरोपियों के खिलाफ आरोप पत्र दायर किया है। इसमें पाँच अभ्यर्थी, पाँच फर्जी अभ्यर्थी और तीन दलाल शामिल हैं। इस मामले में 15 सितंबर 2013 में ग्वालियर के विश्वविद्यालय थाने में विभिन्न धाराओं के तहत मामला दर्ज किया गया था। सीबीआई की जाँच में पता चला कि वर्ष 2013 में हुई पुलिस आरक्षक भर्ती परीक्षा में पाँचों अभ्यर्थी शामिल नहीं हुए थे। दलालों की मदद से उनके स्थान पर फर्जी अभ्यर्थियों के बैठने की व्यवस्था की गई थी। सीबीआई ने व्यापम से जुड़े एक और मामले में एक अभ्यर्थी के खिलाफ पूरक आरोप पत्र भी दायर किया है।
राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण ने सभी राज्यों को शहरी बाढ़ की तीव्रता कम करने पर तत्काल ध्यान देने की सलाह दी है। प्राधिकरण ने अधिकतम बाढ़ स्तर को चिन्हांकित कर और हर शहर में शहरी बाढ़ की प्रबंधन सेल स्थापित करने की सलाह दी है। इस संबंध में प्राधिकरण ने एक एडवाइजरी जारी की है। आपदा प्रबंधन प्राधिकरण द्वारा शहरी बाढ़ को नियंत्रित करने के लिए शहर के परिदृश्य के अनुसार मानक संचालन प्रक्रिया को स्थापित करने को कहा है। विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष अजय सिंह ने सतना जिले के चित्रकूट विधानसभा क्षेत्र में संभावित उपचुनाव के पहले इस विधानसभा क्षेत्र को लेकर सतना सतना कलेक्टर द्वारा लिखे गए एक पत्र पर सवाल उठाते हुए आरोप लगाया है कि कलेक्टर सत्तारूढ़ दल के पक्ष में काम कर रहे हैं। श्री सिंह ने आरोप लगाया है कि सरकार ने न केवल प्रशासन का राजनीतिकरण किया है, बल्कि चुनाव जीतने के लिए स्थानीय प्रशासन का किस तरह पार्टी हित में मदद लेती है, इसकी पुष्टि भी सतना कलेक्टर के पत्र से होती है। भोपाल में जीआरपी ने अंतर्राज्यीय लूट गिरोह का पर्दाफाश करते हुए उसके पाँच सदस्यों को गिरफ्तार किया है। उनके पास से लूट का 21 लाख रुपए से अधिक का माल बरामद किया गया है। बीना, खंडवा और ग्वालियर जीआरपी की संयुक्त टीम ने विशेष अभियान चलाकर इस गिरोह को पकड़ा है। प्रदेश में मानसून थोड़ा कमजोर पड़ गया है। पिछले 24 घंटों के दौरान प्रदेश के रीवा एवं चंबल संभाग में कुछ स्थानों पर, शहडोल और उज्जैन संभागों में कहीं कहीं वर्षा दर्ज की गई तथा शेष संभागों में मौसम मुख्यतः शुष्क रहा। वर्षा के प्रमुख आंकड़ों पर गौर करें तो मेहगांव में सात, हनुमना, लहार और सीधी में एक सेंटीमीटर वर्षा दर्ज की गई है। मौसम विभाग द्वारा प्रारंभ में मिले संकेत के अनुसार अच्छी बारिश की उम्मीद से बड़ी संख्या में किसानों ने धान के खेत तैयार कर रोप तैयार कर ली थी, लेकिन कमजोर मानसून के चलते अब किसान धान के खेतों में दूसरी फसलों की तैयारी कर रहे हैं। अब कुछ समाचार संक्षेप में। टीकमगढ़ जिले में नौवीं और ग्यारहवीं कक्षा के परीक्षा परिणाम में हेराफेरी करने के आरोप में शासकीय हायर सेकेंडरी स्कूल लिधौरा के दो शिक्षकों को निलंबित किया गया है। रायसेन कलेक्टर ने आज अपने दफ्तर में सीएम हेल्पलाइन के शिकायतकर्ताओं से बात कर उनकी समस्याओं के त्वरित निराकरण के निर्देश दिए। छतरपुर जिले के ग्राम पंचायत खैरी में आज Swami Vivekananda educational and social welfare society Udaipura की तरफ से गरीब परिवार के जरूरतमंद व्यक्तियों को निःशुल्क कपड़े और चप्पलें वितरित की गई। स्कूल शिक्षा मंत्री कुंवर विजय शाह ने आज खंडवा जिले के खारकलां पहुंचकर एक सौ चौरानवे लाख रुपए की लागत से बने अनुसूचित जाति सीनियर कन्या छात्रावास भवन का लोकार्पण किया। केंद्रीय जल संसाधन मंत्री उमा भारती आज सीहोर के बुदनी स्थित शिवनेरी आश्रम पहुंची और पूर्व केंद्रीय मंत्री स्वर्गीय अनिल माधव दवे की स्मृति में पौधरोपण किया। शहडोल जिले में अच्छी बारिश को देखते हुए इस बार भी धान के बम्पर उत्पादन की उम्मीद है। अब तक करीब पचास हजार हेक्टेयर में बोनी का काम पूरा हो चुका है। राज्य मानव अधिकार आयोग ने गुना जिले के बमौरी के अस्पताल और छतरपुर जिला अस्पताल में हुई घटनाओं पर संज्ञान लेते हुए संबंधित अधिकारियों से रिपोर्ट तलब की है।
अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। देश में सबसे सस्ता इलाज दिलाने में मध्यप्रदेश अव्वल नंबर पर रहा। राष्ट्रपति पद के लिए एनडीए के उम्मीदवार रामनाथ कोविंद कल भोपाल आ रहे हैं। सीबीआई ने आज व्यापम से जुड़े एक मामले में तेरह लोगों के खिलाफ आरोप पत्र दायर किया है और प्रदेश में मानसून थोड़ा कमजोर पड़ गया है। इसके साथ ही प्रादेशिक समाचारों का ये बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।